क्या हाल चाल है?
How are you?
आज का दिन बहुत अच्छा है।
This is a very nice day.
आज बारिश होने की संभावना है।
It is likely to rain.
Patna से दिल्ली की दूरी कितनी है?
What is the distance from Patna to Delhi?
Hey Google, play song Sawan आया है on YouTube.
Playing Sawan Aaya Hai on YouTube.
तुम्हारा नाम क्या है?
नाम है मेरा Google Assistant. काम है मेरा आपकी मदद करना।
क्या आप भी गूगल के इस एडवांस फीचर्स को आप इस्तेमाल करना चाहेंगे? इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको Google Assistant के ऐसे एडवांस फीचर्स के बारे में मैं बताऊंगा, शायद आपको पहले पता ना हो। तो इसके लिए आपके मोबाइल में Google Assistant होना चाहिए। आजकल सभी मोबाइल में Google Assistant रहता है, अगर नहीं है तो आप प्ले स्टोर में जाकर इसे डाउनलोड कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। बात करते हैं फीचर नंबर 1 की, जिसके ज़रिए आप अपने फ़ोन को इंटरप्रेटर की तरह यूज कर सकते हैं। मतलब अपने फ़ोन से किसी भी एक भाषा को दूसरी भाषा में कन्वर्ट करवा सकते हैं, वो भी रियल टाइम में। अब इसके लिए फॉर एग्जांपल, अगर मैं चाहता हूं कि मैं हिंदी में कुछ बोलूं और मेरा फ़ोन जो है उसे इंग्लिश में मुझे कन्वर्ट करके साथ साथ बताता रहे, तो इसके लिए सिर्फ मुझे अपने फ़ोन से इतना बोलना है, hey Google be my English interpreter. इसके बाद मैं जो भी हिंदी में बोलूँगा मेरा फ़ोन उसे इंग्लिश में कन्वर्ट करता जाएगा। तो चलिए बोल कर देखते हैं। Hey Google be my English interpreter.
Alright, go ahead and choose the language you'd like me to interpret to.
Hindi.
Got it, Hindi.
क्या हाल चाल है?
How are you?
आज का दिन बहुत अच्छा है।
This is a very nice day.
आज बारिश होने की संभावना है।
Today it is likely to rain.
Patna से दिल्ली की दूरी कितनी है?
What is the distance from Patna to Delhi?
अभी वर्तमान समय में भारत के राष्ट्रपति कौन हैं?
Who is the President of India at the present time?
तो आप देख सकते हैं मैं जो भी हिंदी में बोल रहा हूँ वो इसको English में कन्वर्ट करके बताया जा रहा है। इसके ज़रिए आप केवल हिंदी ही नहीं किसी भी भाषा को किसी भी भाषा में कन्वर्ट करवा सकते हैं। बात करते हैं फीचर नंबर 2 की। सपोज आपको कोई Article पढ़ना है और आपको उस Article को पढ़ने का मन नहीं है, तो आप यह काम जो है अपने स्मार्टफोन को दे सकते हैं। कैसे? बस आपको अपने स्मार्टफोन के वेब ब्राउज़र पर वेब पेज खोलना है, वो Article ओपन करना है और अपने स्मार्टफोन से बस इतना बोल देना है, hey Google please read this page, और उसके बाद आपका जो स्मार्टफोन है वो Article आपके लिए पढ़ लेगा। देखिए कैसे होता है। इसके लिए गूगल पे एक पेज को खोलते हैं। हे गूगल, न्यूटन के गति के नियम क्या हैं?
विकिपीडिया के अनुसार न्यूटन के गति नियम।
देखिए एक सवाल आ गया, यहाँ पे लिखा है न्यूटन के गति के नियम विकिपीडिया, इसको खोलते हैं। एक पेज खुल गया। अब इस पेज को आप गूगल से पढ़वाना चाहते हैं तो आप बस इतना बोलिएगा, hey Google please read this page.
Okay.
Wikipedia से न्यूटन के गति नियम। न्यूटन के गति नियम तीन भौतिक नियम हैं जो चिरसम्मत यांत्रिकी के आधार हैं। ये नियम किसी वस्तु पर लगने वाले बल और उससे उत्पन्न उस वस्तु की गति के बीच। प्रथम नियम, प्रत्येक पिंड तब तक अपनी विरामावस्था में अथवा सरल रेखा में एक समान गति की अवस्था में रहता है जब तक कोई बाह्य बल उसे अन्यथा व्यवहार करने के लिए विवश नहीं करता। इसे जड़त्व का नियम भी कहा जाता है।
कोई दूसरे सवाल को अब खोजते हैं। हे गूगल, कंप्यूटर की परिभाषा क्या है?
विकिपीडिया के अनुसार कंप्यूटर।
अब इस पेज को खोलते हैं। अब इसको भी पढ़वाना है तो इस तरह बोलेंगे, hey Google please read this page.
Alright.
हिंदी में जानकारी से कंप्यूटर की परिभाषा क्या है? लेखक प्रभंजन साहू। लोगों का अक्सर यह सवाल रहता है कि कंप्यूटर की परिभाषा बताइए। कंप्यूटर के बारे में कौन नहीं जानता है? इसका इस्तेमाल हम अपने रोजमर्रा की जिंदगी में बहुत करते हैं। कंप्यूटर के आविष्कार के पहले हम इंसानों को नंबर्स कैलकुलेट करने में बड़ी परेशानी होती थी। साथ ही ऐसे बहुत से दूसरे काम भी जिन्हें।
तो देखा आपने, कोई भी Article को आप अपने फ़ोन से ही पढ़वा सकते हैं, आपको पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब तीसरा जो फीचर होने वाला है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और इंटरटेनमेंट होने वाला है। इस फीचर के ज़रिए आप अपने स्मार्टफोन के साथ गेम खेल सकते हैं, वो भी मल्टीप्लेयर गेम खेल सकते हैं। बेसिकली इसमें आपको किसी सेकंड पर्सन की ज़रूरत नहीं होगी, बस इसके लिए आपको अपने स्मार्टफोन से इतना बोलना है, hey Google play a game.
ठीक है, आप इनमें से किसे चुनना चाहेंगे?
अब जैसे ही प्ले अ गेम बोलिएगा, यहाँ पे गेमों की लिस्ट आ जाएगी। आपको इसमें से किसी एक को चुनना है, तो मैं इसमें से मैथ क्विज चुन लेता हूँ।
गणित क्विज उपलब्ध कराया जा रहा है।
वाह, आज मैं आपके साथ मजा ट्रिविया खेलने के लिए बहुत उत्सुक हूँ। आपका पहला सवाल बस आने ही वाला है। 7 जोड़ 5 का उत्तर क्या है? 12, 57 या 56?
12।
आप बेमिसाल हैं। दो सवाल, यह रहा आपके सामने। 5 5 का उत्तर क्या है? 30, 25 या 35?
25।
आप तो इस खेल को बहुत आसानी से खेल रहे हैं। 6 जोड़ 6 का उत्तर क्या है? 32, 12 या 23?
12।
आप सही हैं। यह खेल खत्म हो चुका है। आइए देखें कि आपने कैसा खेला। आपने कितने सवालों के सही जवाब दिए। जितने सवाल थे उनमें से सभी के सारे सही जवाब, मतलब 4 सही और एक भी गलत नहीं। शानदार। आपको पता है कि आप दोबारा खेलना चाहते हैं? कृपया बताएं।
नहीं, अब मैं नहीं खेलूँगा।
मुझे बहुत मजा आया। उम्मीद करती हूँ कि आपको भी मजा आया होगा। अलविदा।
तो देखा आपने कितना मज़ेदार गेम था। इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारा गेम है। स्लाइड नेक्स्ट कीजिएगा तो IPL से रिलेटेड भी गेम आएगा, डोरेमोन जैसा भी गेम है। तो आप भी खेलिए, एंजॉय कीजिए। 4 नंबर जो फीचर है, इस फीचर के ज़रिए आप अपने Google Assistant को एक कैलकुलेटर की तरह यूज कर सकते हैं। इसके लिए आपको कैलकुलेटर खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस आपको यहाँ पे इस तरह बोलना है, hey Google 45 multiply by 55।
45 by 55 is 2475.
यहाँ देख सकते हैं 45 गुने 55 को कैलकुलेट करके बता दिया कितना होगा। उसी तरह आप यहाँ पे भाग भी कर सकते हैं। Hey Google 900 division by 90,
The answer is 10.
ये भाग भी कर दिया। घटाव करके देखते हैं। Hey Google 10,000 minus 500।
The answer is 9500.
तो यहाँ आप देख सकते हैं आपको कैलकुलेटर में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है, केवल आप बोल रहे हैं और ये कैलकुलेट कर दे रहा है। अब मैं 5 नंबर जो फीचर आपको बताने वाला हूँ वो बहुत ही कमाल का होने वाला है। इस फीचर के ज़रिए आप किसी को कॉल लगा सकते हैं। मान लीजिए आपको कहीं कॉल लगाना होता है तो आप नंबर को डायल करते हैं या अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट में जाकर नंबर को खोजते हैं, लेकिन इस फीचर्स के ज़रिए मैं Google Assistant के ज़रिए आप किसी को कॉल लगा सकते हैं बोल कर ही। चलिए किसी को कॉल लगाते हैं। Hey Google call a Amit Kumar.
Amit Kumar आपको कॉल कर रही हूँ।
तो यहाँ आप देख सकते हैं मैं जैसे ही नाम बोला उसे नाम को ये कॉल लगा दिया। इसी तरह आप किसी को भी कॉल लगा सकते हैं। चलिए अब गूगल से कुछ नया काम करवाते हैं। इसके ज़रिए यूट्यूब पे गाना सुनते हैं। Hey Google play a song Sawan आया है on YouTube.
Playing Sawan Aaya Hai on YouTube.
तो यहाँ देख सकते हैं मैं जिस गाने का नाम बोला वो गाना बजने लगा। इसी तरह आप कोई भी गाना को नाम बोलिएगा, यहाँ पर गाना बजने लगेगा यूट्यूब पे। Hey Google play a song Namo Namo Sushant Singh on YouTube.
जरूर, ये रहा song Namo Namo Sushant Singh on YouTube पर।
कोई और गाना को बजाते हैं। Hey Google, play a song Mohammad के शहर में ऑन यूट्यूब।
मोहम्मद के शहर में आनी यूट्यूब पर चला रही हूँ।
सामीन हज़रात, आपके लिए सोनी।
हे गूगल, तुम्हारा नाम क्या है?
कहते हैं नाम में क्या रखा है, काम देखो, पर मेरे तो नाम में ही बखान है मेरे काम का। Google Assistant.
तो देख सकते हैं ये कितने अच्छा फीचर है, आप भी इसको यूज कीजिए और कोई भी गाने को बजाइए या कुछ भी कहिए, फ़ोन लगाइए। तो ये थी Google Assistant की कुछ एडवांस फीचर जिसको मैंने इस वीडियो में आपको बताया है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए, लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.